तो लह वर्सों में जनता समस्याओं का कर दिया भरमार अब लगा रहे हैं जनता दरवारी से क्या फाइदा होगा हुकमरी की मार बिरुजगारी की मार महगाई की मार महामारी से लासों के अंबार और ये लगा रहे हैं जनता का दरवार जिसे जनता ने नकार दिया अब वो ज जनता के दरवार लगा कर क्या करेंगे जनता को परिशानियों का सामना करना पड़ता है दूर दरा से लोग आते हैं आज जनता दरवार में जिस तरह से भीड उमड़ी है उतने लोगों की तो वो सुध भी नहीं लेंगे स्वर्गे रामबिलास पासवान जी के पीट में जिनोंने खंजर भोका है स्वर्गे रामबिलास पासवान जी ने अपने जीवन काल में अपना वारिस स्री चिराग पासवान जी को बनाया आज जिनके चिराग पासवान जी हनुआन बने थे राम नहीं हनुआन के बंगले मे प्रियाग लगा दी सुर्गे रामविलास पासवान जी के घरों में पांच साल वाद एक और फिर से सूबे के मुख्या नितीज कुमार ने जनता दरवार लगाया है और खुद नितीज कुमार जो है बिहार की जनता से रूबरू होंगे और उनकी समस्चाव का निवठारा ज में जनता समस्याओं का कर दिया भरमार अब लगा रहे हैं जनता दरवार इसे क्या फाइदा होगा चारो और मचा है हाका आज जनता दरवार में जिस तरह से भीड उमड़ी है उतने लोगों की तो वो सुद भी नहीं लेंगे लंबी कतार देखी जा रही है इसी से लगाया जा सकता है कि किस तरह समस्याओं का भरमार अंबार लगा हुआ है जनता के साथ तो नियाए नहीं हो पा रहा है हुकमरी की मार बेरोजगारी की मार महगाई की मार महामारी से लासों के अंबार और ये लगा रहे हैं जनता का दरवार जिसे जनता ने नकार दिया कोई अफसर साही इस तरह बेलगाम है, कोई किसी का सुद्ध नहीं लेता है, ये बात हम नहीं कहा रहे, सरकार के माननिय मंत्री जी ने कहाता है, तो वहाँ फिर चक्कर, दर चक्कर सचिवाले का लोग लगाते हैं, अफसर के यहां जाते हैं, लेकिन घूमते घूमते चक्कर लगाते लगाते परिशान होकर ठक जाते हैं, लेकिन जनता की समस्याओं का समाधान नहीं हो पाता है, यहीं जनता दरवार का पुराना इत्याज है, हम भी वहाँ पहुंचे थे, वहाँ बहुत सारी लोग से मैंने बाचित किया, वहाँ पर सबकी बात एक कॉमन समस्या थी कि भू मावियाओं का वर्चास्या वो बढ़ रहा है, और अफसर साही जो है करें, सीओ हो, वीडियो हो, वो किसी की बात नहीं सुन रहे हैं, बाई यह तो बैचारी जनता, गरीब जनता बैचारी परिशान होकर लगता है कि मुक्षमंतरी का जनता दरवार लगा है, जाए वहाँ कुनवाई होगी, धाक के तीन पात वाली कहावत है, यह तो आईवास है न, इसका कोई फाइदा नहीं होता है, जनता परिशान होकर बैचारे ठक हार कर घर में बैट जाते हैं, कोई सुनता है, यह समस्या तो लगातार लंबे अरसे से जनता दरवार में उठती रही कोई सुद नहीं लिया जाता है, यह सिर्फ आईवास है और कुछ नहीं है, जनता दरवार लगाने से पटना बुला करके जनता को परिशान करने से अच्छा है, लोग जनता के बीच में जाएं, और यह जनता के द्वारा चुनी गई सरकार तो है नहीं, जिनको जनता ने न स्वरगे राम बिलास पासवान जी के बंगले में आग लगा दी, स्वरगे राम बिलास पासवान जी के घरों में लूट फूट किया है, तो जो लड़ाई स्वरगे राम्बिलास पासवान जी दलितों के बड़े नेता थे दलितों, वंचितों, सोसितों, फिडितों के हक और हकूप की लड़ाई आदरनी लालू परसाद जी के साथ मिलकर स्वरगे राम्बिलास पासवान जी ने लड़ी थी वही लड़ाई आज तेजस्वी जादव जी लड़ रहे है और जनता का प्यार और आसिरवाद मिला हुआ है सिरीचिराग पासवान जी के बारे में तो तेजस्वी जादव जी नहीं किलियर कर दिया अब निरने उनको करना है जो किस राह को चूनते है संभिधान बचाने वालों के साथ रहते हैं लोककंद्र बचाने वालों के साथ रहते हैं जो संभिधान बिरोधी गरीब बिरोधी नौजवान बिरोधी किसान बिरोधी सरकार है उसके साथ रहते हैं उनका अगर महागठवन्दन में आते हैं तो स्वागत है इतो हम लोग कि जनता को पतना बुलाने से नहीं जनता के बीच में जाने की ज़ए और उनकी समस्याओं का निप्चारा करें